आज हमारे पास है Nike का shoes जिसका नाम है nike renew ride 3। ये shoes जो है हमने फ्लिपकार्ट से परचेस किया है। ये shoes चार हज़ार रुपये का हमने परचेस किया है फ्लिपकार्ट से। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं और ये shoes की क्वालिटी हम आपको बताते हैं कि चार हज़ार रुपये का ये shoes है, लेने लायक है या नहीं, या फिर वेस्ट ऑफ मनी है। चलिए अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले आप फ्लिपकार्ट से परचेस करेंगे ये shoes तो इस प्रकार आपको बॉक्स देखने के लिए मिलता है। जैसे ही हम ये बॉक्स को फाड़ेंगे रैपर को, तो हमको ऑरेंज कलर का एक बॉक्स देखने के लिए मिलता है, जो कि ऊपर साफ-साफ लिखा हुआ है Nike रिन्यू करके। दस नंबर का ये shoes हमने परचेस किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे दस नंबर लिखा है। इसके बाद हम बॉक्स को खोलेंगे और shoes देखेंगे किस प्रकार हमें shoes देखने के लिए मिलता है। पैकिंग तो बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है, आप shoes देख सकते हैं। यहाँ पे Nike का एक ब्रांड दिया हुआ है, यहाँ पे भी Nike राइड 3.0 लिखा हुआ है। यहाँ पे एक सोल है जो कि इस पे भी Nike का ब्रांड का लोगो दिया हुआ है। ऐसे बहुत सारे दो चार जगह पे लोगो दिए हुए हैं राइड करके। और इसकी कपड़े की अगर बात करें, ऊपर वाले कपड़े की, तो वो तो बहुत ही बढ़िया दिख रही है, मगर ये चार हज़ार रुपये का हमने ये shoes मंगाया है, तो चार हज़ार रुपये के हिसाब से ये shoes जो है लग रहा नहीं है। इससे पहले हमने दो shoes परचेस किया है Nike के ही, तो वो shoes और इस shoes में बहुत ही डिफरेंस है। इसके अंदर आप देख सकते हैं सोल मटेरियल Nike का कंपनी का ही सोल दिया हुआ है, ये हम अंदर डाल देते हैं। और इसके अंदर जो क्वालिटी दी हुई है ना, ये बहुत कड़क दी हुई है।
shoes के सोल मटेरियल की बात करें तो रबर का सोल मटेरियल दिया हुआ है। ये shoes running shoes है, इसके लिए ये shoes में हील जो है नहीं दी हुई है। इस shoes के आउटर सोल की बात करें तो मैश मटेरियल से बना हुआ है। इस shoes के वेट की अगर बात करें तो एक shoes जो है 300 ग्राम का है और दो shoes जो है 600 ग्राम के है। मगर कंपनी दावा करती है कि 500 ग्राम का ये shoes है, मगर हमने इस shoes का वजन किया हुआ है वजन कांटे पे इसी video में, तो हमें 600 ग्राम का ये shoes देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल shoes के बारे में बात करें तो लुक एंड डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया दिखता है इस shoes का, आप देख सकते हैं अभी। मगर आप जैसे ही ये shoes हाथ में लोगे तो आपको प्रीमियम लुक नहीं देगा। चार हज़ार रुपये के अंदर आप बहुत ही बढ़िया बढ़िया shoes ले सकते हैं। मेरा ओपिनियन ये है कि चार हज़ार रुपये का ये जो shoes है आपको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये मैंने लिया हूँ, मैंने हाथ में देखा हूँ, मैंने पहन के भी देखा हूँ ये shoes, कुछ अच्छा आ, लग नहीं रहा है ये शूज़। मतलब अभी देखिए मैं पहन के आपको दिखा रहा हूँ तो गद्देदार एक्सपीरियंस मुझे नहीं मिल रहा है, जो कि कुशनिंग एक्सपीरियंस देता है शूज़, जो कि मैंने इससे पहले नाइकी रेवोल्यूशन सिक्स का video बनाया था। वो जो शूज़ था बहुत ही बढ़िया शूज़ था। मैं मेरा आ, दूसरा शूज़ था। उससे पहले हमने डाउन शिफ्टर एक शूज़ परचेस किया था नाइकी का ही, तो वो दो शूज़ थे वो बहुत ही बढ़िया काम कर गए। मगर ये शूज़ चार हज़ार होने के बाद भी चार।